नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी खास जानकारी लेकर आया हूं जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकती है। दोस्तों जैसे कि आप जानते ही हैं कि अब 5G का टाइम आने वाला है और धीरे-धीरे भारत के अंदर 5G launch होने की जो डेट है वो करीब आती चली जा रही है। इसकी सभी तैयारियाँ पूरी भी हो चुकी हैं और बहुत जल्द अभी भारत के अंदर 5G launch हो जाएगा। लेकिन हम आपको बता दें कि अभी 5G को आते आते भी लगभग एक साल तो लग ही जाएगा प्रॉपर तरीके से भारत के अंदर 5G चलने में। और जैसे कि आप यूट्यूब पर भी बहुत सारी वीडियोज़ देखते होंगे और आपने सर्च भी किया होगा कि 5G फ़ोन्स अब भारत में आ चुके हैं और अच्छी-अच्छी कंपनी भी अब 5G phone launch करने लगी है। लेकिन आप ये जानते हैं कि मान लीजिए अगर आप आज की डेट में 5G phone ख़रीद भी लेते हैं तो वो आपके किसी भी काम का नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ 5G के नेटवर्क पर ही चलेगा और 5G के नेटवर्क अभी इंडिया में आने में टाइम है। तो ऐसे में ज़्यादातर लोग अभी भारत में क्या है, सिर्फ 4G phone use कर रहे हैं या 3G phone use कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि 5G और 4G के अंदर फ़र्क क्या होता है। दोस्तों 5G और 4G में सिर्फ जो एक फ़र्क होता है वो होता है आपकी इंटरनेट स्पीड का। जी हाँ, जैसे कि हम पहले 3G use करते थे, उसके बाद 4G आया और सभी लोग अब 4G use करते हैं, ज़्यादातर जियो के यूज़ यूज़ करते हैं, जैसे कि मैं भी जियो का ही 4G use कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी 4G की भी स्पीड इतनी खास नहीं है दोस्तों। तो 4G और 5G, तो इन दोनों में भी जो डिफरेंस होगा वो इंटरनेट की स्पीड का होगा। यानी कि जब आप कुछ इंटरनेट पर काम करेंगे, कुछ गूगल पर सर्च करेंगे तो स्पीड उसकी फास्ट हो जाएगी, यानी कि 4G के मुताबिक 5G की स्पीड थोड़ी फास्ट रहेगी। लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको एक ऐसा तरीका बता दूं कि आपका जो 4G phone है वही 5G बन जाए और आपको नया फ़ोन लेने की कोई ज़रूरत ना पड़े, तो आप क्या सोचेंगे दोस्तों। बस इसी टॉपिक पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें और अपने 4G phone में आप 5G वाले फ़ायदे ले सकें, यानी कि अपने इंटरनेट को आप सुपर फास्ट तरीके से आप यूज़ कर पाएँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक आपको एक एप्लीकेशन, एक ब्राउज़र बताऊँगा। ब्राउज़र आपने बहुत सारे सुने होंगे, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक खास ब्राउज़र बताने वाला हूँ। इस ब्राउज़र का नाम है 5G browser और इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। लेकिन ये काम कैसे करता है इसको एक बार आप देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर सिंपली मैंने ये ब्राउज़र खोल लिया है, ये 5G browser है। अब मैं आपको यहाँ पर डिफरेंस दिखाऊंगा अपने नॉर्मल ब्राउज़र और इस ब्राउज़र की स्पीड का। अब आपको ध्यान देना है कि दोनों की स्पीड में कितना फ़र्क आ रहा है, ठीक है। मैं आपको ये दो बार करके दिखाऊंगा ताकि आप इसका जो डिफरेंस है वो ठीक से जान पाए। अब देखिए मैंने ये जो एप्लीकेशन का जो ब्राउज़र है 5G browser, इसको ओपन कर लिया है। अब मैं यहाँ पर कुछ सर्च करने की कोशिश करता हूँ। अब आप ये देखिएगा कि स्पीड, इसकी स्पीड जो है कितनी है, आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पर चलिए लिख लेता हूँ अमेज़ॉन, जैसे कि ये ऊपर आ गया है, मैंने यहाँ पर अमेज़ॉन लिख लिया। अब देखिए क्लिक होते ही अमेज़ॉन यहाँ पर आ गया, ये पेज आ गया। अब मैं अमेज़ॉन ये फर्स्ट पेज पे यहाँ पर क्लिक करता हूँ। अब हम ये देखेंगे कितनी देर में ये पेज पर रिस्पॉन्स कर रहा है। देखिए मैंने यहाँ पर टच करा और देखिए विद इन ए सेकेंड, मतलब सेकंड से भी कम समय के अंदर देखिए अमेज़ॉन पूरा खुल चुका।
ठीक है, अमेज़न यहाँ पर खुल चुका। अब देखिए चलिए हम यहाँ पर कुछ और चीज़ पर हम क्लिक करके देख लेते हैं कि ये कितनी जल्दी खुलता है या नहीं खुलता। ठीक है, अब हमने यहाँ पर टच कर दिया, देखिए कितना जल्दी रिस्पॉन्स कर रहा है। विद इन अ सेकेंड ये बहुत जल्दी, मतलब लाइटनिंग फास्ट स्पीड से ये जो भी मैं टच कर रहा हूँ उसको रिस्पॉन्स कर रहा है। ठीक है, अब हम बात करते हैं अपने नॉर्मल ब्राउज़र पे जो मैं यूज़ कर रहा था पहले। अभी तो मैं दोस्तों ये वाला ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत फास्ट है, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अब जो नॉर्मल जो ब्राउज़र है हमारा वो कितना रिस्पॉन्स करता है। तो सबसे पहले मैं इसको बैकग्राउंड से मैंने इसको देखिए बंद कर दिया ताकि आपको ऐसा ना लगे कि मैं यही यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं सिंपली अपना जो नॉर्मल ब्राउज़र है गूगल ब्राउज़र, इसको ओपन करता हूँ। अब आपने जो 5G browser है उसकी स्पीड को तो देख ही लिया, अब हम अपने नॉर्मल ब्राउज़र की स्पीड को भी यहाँ पर एक बार चेक करते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं अमेज़ॉन, जैसे कि ये देखिए ऊपर लिखा ही हुआ है, तो यहाँ अमेज़ॉन मैंने यहाँ पर अब देखिए थोड़ा सा टाइम लगाया इसने, इस पेज पर आने पर थोड़ा सा टाइम लगाया। अब यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, जैसे कि हमने वहाँ पर देखा था कि बिल्कुल एकदम झटके से ही अमेज़ॉन की जो साइट खुली थी। हम यहाँ पर क्लिक करके देखेंगे कितना यहाँ पर टाइम लगेगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सेकंड लगभग यहाँ पर टाइम लगा है अमेज़ॉन को इंटर करने के लिए। लेकिन जो हमने 5G browser अभी चलाया था उसके अंदर बहुत जल्दी लाइटनिंग फास्ट स्पीड से वो रिस्पॉन्स कर रहा था। अब यहाँ पर हम इसी ऑप्शन को दोबारा टच करके देखते हैं कि ये कितना टाइम लगाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ टच कर दिया, अब देखिए ये एक से डेढ़ सेकंड यहाँ पर इसके अंदर इसमें जाने में, साइट में और इस कैटेगरीज के अंदर जाने में टाइम लगाया। तो दोस्तों आपने देखा कि इन दोनों के अंदर चाहे ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन आपने ये नोटिस किया होगा कि ज़रूर जो 5G का जो मैंने आपको ब्राउज़र बताया है वो उसकी स्पीड इसके मुताबिक थोड़ी तेज़ है। चलिए हम आपको एक और बार मैं आपको डेमो करके दिखाता हूँ ताकि आपको ये रियलाइज़ हो जाए कि हाँ जो मैं आपको कह रहा हूँ वो बिल्कुल बात ठीक है। और देखिए किस तरह से आपकी सर्फिंग या इंटरनेट की स्पीड जो है आप उसको तेज़ या जल्दी यूज़ कर पाएंगे। चलिए हमने दोबारा देखिए मैंने गूगल फिर से ओपन कर लिया। अब हम यहाँ पर कुछ और सर्च करने की कोशिश करते हैं। चलिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ यूट्यूब, ठीक है। अभी आप देखते रहिए कि यहाँ पर टाइम कितना लग रहा है। हम बस यही डिफरेंस देखेंगे दोनों में कि कितना टाइम लगता है। अब यहाँ पर हम इस यूट्यूब पर क्लिक करके देखते हैं, ठीक है। अब देखिए ये कितना, ये देखिए इतना आपके सामने ये जो है इतना टाइम लगा दिया, ठीक है। हम यहाँ पर इसको बैक कर देते हैं, हमने इसको बैक कर दिया। अब हम वापस अपने ब्राउज़र पे जाते हैं। देखिए मैं अपने ब्राउज़र पे आ गया हूँ, ये मेरा ब्राउज़र है 5G speed browser जो है। हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब ये ब्राउज़र जो है वो ओपन हो गया। अब हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं यूट्यूब, जैसे कि हमने वहाँ पर टाइप किया था, ठीक है। अब इसके अंदर एक आध बीच में ऐड खुल भी जाती है तो उसमें कोई घबराने या कोई मुश्किल वाली चीज़ नहीं है। चलिए हमने यहाँ पर यूट्यूब पर टच किया, देखिए कितने जल्दी यूट्यूब का ये पेज खुला। अब हम यहाँ पर एक बार टच कर लेते हैं, इस यूट्यूब को क्लिक करके देखते हैं। देखिए कितनी जल्दी यूट्यूब का ये पेज आ चुका। तो एक सेकंड का फ़र्क भी हमारे लिए बहुत होता है इंटरनेट की अगर हम स्पीड की बात करें तो। दोस्तों ये बहुत ही काम की एप्लीकेशन है, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इसे वहाँ से इंस्टॉल कीजिए, इसको यूज़ कीजिए। मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और यकीन मानिए ये बहुत ही काम का और बहुत ही फास्ट रिस्पॉन्ड आपके लिए करता है और आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और आप इसको ज़रूर आगे भी यूज़ करेंगे और सबको बताएंगे भी। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी अपने 4G phone के अंदर 5G की स्पीड का आनंद ले सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारे बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।